How Abraham Lincoln Changed the World Welcome to Study IQ, मेरा नाम है आदेश सिंग दोस्तों आज 12 फेबरी है लगबग 213 साल पहले, 1809 में आज ही के दिन USA के इतिहास के सबसे महान नेता और राश्ट्रपती का जन्म गरीबी के बीच हुआ वो नेता थे Abraham Lincoln 16 में राश्ट्रपती बने Abraham Lincoln ने January 1, 1863 को अमेरिका के इतिहास में एक नया पन्ना जोड़ दिया इस दिन उन्होंने फेमस Emancipation Proclamation के तहत सलेवरी नामक कुरूर सामाजिक विवस्था को अमेरिका में इलीगल घोशित कर दिया और सदियों से सलेवरी के बंधन में जकड़े African Americans को खुली हवा में सांस लेने का मौका मिला अमेरिका के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ था कि किसी प्रेजिडेटन ने सलेवरी को अबॉलिश करने की पहल की थी लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि उस दौर में लिंकन के लिए ये काम आसान नहीं था क्यूंकि 19th century में United States में सलेवरी एक major political issue था और इसको लेकर लंबे समय तक political unrest चलता रहा 1860 में Abraham Lincoln ने presidential election जीदा और इसी के साथ उनकी strong anti-slavery सोच को भी बढ़ावा मिला लेकिन इसके कारण कुछ pro-slavery states ने बगावत की और 1861 में American Civil War छड़ गया 1865 तक चले इस वार को लिंकन ने बड़ी सूजबूज के साथ समहला और अमेरिका को बिखरने से रोका यही नहीं उन्होंने अमेरिका की federal government के fundamental character को भी बदल कर रख दिया और इसी कारण दोस्तों, दुनिया के इतिहास में Abraham Lincoln का नाम सबसे greatest political leaders में लिया जाता है चाहे उनका charisma हो या oritorial skills या फिर leadership quality Lincoln का नाम आज न सिर्फ अमेरिका के इतिहास में बलकि पूरी दुनिया के इतिहास में गर्व से लिया जाता है Lincoln अमेरिका के अब तक के सबसे famous और influential president साबित हुए लेकिन great emancipator कही जाने वाले Abraham Lincoln की कहानी क्या थी? किस तरह उनके extraordinary accomplishments ने उनको दुनिया में सबसे effective leaders में शुमार किया? और उससे भी बड़ा सवाल ये है कि आखिर किस तरह उनकी legacy आज भी कायम है? ना सिर्फ अमेरिका में बलकि पूरी दुनिया में आज की इस कहानी में हम Abraham Lincoln के इनी achievements पर चर्चा करेंगे और देखेंगे कि world stage पर उनके actions किस तरह आज भी relevant है चलिए सबसे पहले देखते हैं brief में Lincoln की early life और उनकी president बनने तक की कहानी early life and becoming president दोस्तों Abraham Lincoln का जन्म 12th February 1809 में Kentucky में एक छोटी से wooden cabin में हुआ गरीबी में ही पालन पोशन हुआ और वो largely एक self educated person थे अपने पिता की farming में help करते थे और वो एक लंबे कद के strong और athletic इंसान थे जियां दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि 21 साल की उम्र में उन्होंने एक wrestling championship जीती थी खैर 1830 में यानि जब Lincoln 21 साल के थे तब उनकी family Illinois move कर गई यहां पर उन्होंने transport की boats पर काम किया दोस्तों इसी दोरान उनका पहली बार slavery से सक्षातकार भी हुआ इसके बाद 1832 में Lincoln ने पहली बार politics में एंटर किया जहां पर उन्होंने Illinois General Assembly के लिए election रड़ा लेकिन education, powerful friends और money की कमी के चलते वो ये election हार गए पर उन्होंने हार नहीं मानी और 1834 में विग पार्टी जॉइन कर उन्होंने दोबारा election रड़ा इस बार वो जीत गए और Illinois House of Representatives में उनका चार साल का टर्म शुरू हुआ पहले टर्म में ही उन्होंने कुछ bold steps लिये इस दोरान voting rights सिर्फ white landowners के पास होते थे लेकिन Lincoln ने इसे expand करके हर white male को include करने के लिए अपनी आवाज उठाई उन्होंने इस समय भी slavery को oppose किया था slavery के खिलाफ लड़ाई में सबसे पहला और important mode 1854 में आया जब Kansas और Nebraska, दोनों states ने Kansas-Nibraska Act पास किया इस act के तहट slavery का expansion होने वाला था पर Lincoln ने अपनी famous Peoria speech में इस act को oppose किया इस speech में उन्होंने openly slavery के खिलाफ अपने opposition को announce किया और इसके बाद से president बनने तक उन्होंने slavery के मुद्दे को अपना agenda बना लिया 1858 में हुए presidential debates में भी उन्होंने इस act को actively oppose किया इन debates में उनको एक national recognition मिला जिसके बाद उन्हें Republican Party की तरफ से presidential candidate बनाया गया और finally 1860 में हुए US elections में वो president बने उनके president बनते ही Southern US के pro-slavery states ने खुद को United States के union से अलग कर लिया और 1861 में American Civil War की शुरुआत हुई और यहां से शुरू होती है Lincoln की statesmanship और visionary leadership की दास्तान आये जानते हैं कि कैसे उन्होंने civil war से अमेरिका को बाहर निकाला और slavery का खात्मा किया रोल इन civil war दोस्तो एब्रहिम लिंकन के office जॉइन करने के पहले ही साथ southern states South Carolina, Mississippi, Florida, Alabama, Georgia, Louisiana और Texas ने union से खुद को independent announce कर दिया था US government ने इन नई countries को recognize करने से इनकार कर दिया और उनको illegal घुशित कर दिया 12th April 1861 को civil war स्टार्ट हुई जो अमेरिका की history का bloodiest war बनने बाला था US दो parts में divide हो गया Northern states जो की slavery के against थे और Southern states जो slavery का समर्थन कर रहे थे इन rebel states को confederate states बोला गया January 1st 1861 को Lincoln ने Armed Forces की commander-in-chief होने के नाते अपनी powers का use किया और emancipation proclamation issue किया जैसा कि हमने बताया कि इस proclamation के तहत सभी confederate states में slavery को illegal करार दे दिया गया यहाँ एक चीज को ध्यान में रखना ज़रूरी है क्यूंकि ये law US Congress यानि वहां के legislature से पास नहीं हुआ था बलकि एक war strategy के रूप में पास किया गया था इसलिए rebel states के slaves reality में free नहीं हुए लेकिन इस law के कारण कई slaves अपने masters के चंगुल से भाग कर northern states की territories में जाने लगे दोनों ही तरफ से armies इकठी हुई और लंबे समय तक चले इस war का अंत 1865 में हुआ जब सभी confederate generals ने एक एक करके surrender कर दिया यानि इस war में दो main चीज़ें सामने आई पहली तो ये कि Abraham Lincoln ने slavery को हमेशा के लिए खत्म कर दिया और emancipation proclamation के बाद उसको legal status दिलवाने के लिए उन्होंने लगातार प्रयास किये और 1865 में US Congress ने finally 13th Amendment पास किया जिसने slavery को हमेशा के लिए abolish कर दिया वो समझ चुके थे कि slavery को end करने के लिए patience, careful timing और proper calculations ज़रूरी थी दूसरा उन्होंने अमेरिका की politics में प्रेजिडेंट के role को हमेशा के लिए बदल दिया उन्होंने प्रेजिडेंट को Congress और courts दोनों से सुप्रीम साबित किया उन्होंने army और navy का expansion किया बिना Congress की इजाज़त के बड़ा amount war में खर्च किया post offices को बंद करवाया कई locations में habeas corpus की rits को suspend करवाया और कई ऐसे काम किये जो laws के against भी थे ये सब काम करने के लिए Lincoln को एक बाद एक constitutional provisions को ignore करना पड़ा तो जरा सोचिए दोस्तों कि ये सही किस प्रकार से हो सकता है Lincoln के हिसाब से nation को lose करके constitution को preserve करने में कोई sense नहीं था इसलिए unilateral action का use करके उन्होंने अपनी powers को emergency authority बता कर justify किया जो उनको अमेरिका के लोगों ने दी थी उनका ये मानना था कि president की एक special duty होती है जो congress और courts दोनों से ही परे है और इसे crisis के समय practice करना जरूरी है दोस्तों इस तरह union का preservation, democracy का continuation, death of slavery और civil war से अमेरिका का बाहर निकलना ये सब ऐसे कारनामे थे जो एब्रहिम लिंकन ने अकेले handle किये अमेरिका के इतिहास में किसी भी president ने कभी इतना बड़ा crisis न फेस किया था और ना ही इतना कुछ accomplished किया उनकी सफलता के लिए pro-slavery लोगों ने एब्रहिम लिंकन को 1865 में assassinate कर दिया और वो पहले American president थे जिनको assassinate किया गया लिंकन मारे गए लिकिन उनकी legacy नहीं तो आईए देखते हैं कि एब्रहिम लिंकन और उनकी सोच ने किस तरह दुनिया को बदल कर रख दिया एब्रहिम लिंकन and the world दोस्तों लिंकन के struggle ने दुनिया भर में कई social reformers को slavery जैसी व्यवस्ताओं के खिलाफ लड़ने के लिए प्रेडित किया इंडिया की बात करें तो famous social activist जोती राओ फूले जो लिंकन के contemporary थे वो लिंकन से काफी प्रभावित थे फूले ने हमेशा खुद को और इंडिया को लिंकन से जोड़ा वहां की slavery को फूले ने यहां के caste system से connect किया और उनसे inspiration लेकर caste को खत्म करने के अथक प्रयास किये इसके अलावा जैसा कि हमने देखा कि 13th Amendment ने slavery को खत्म किया इसके कारण African American slaves के लिए 1865 में ही दुनिया बदल चुकी थी उन्हें slave की life, brutalities और indignities से मुक्ती मिली जैसे family members की possible selling, relocation, sexual assaults, etc. यही उनको education, wages, legal marriages, home ownership, equal rights deny की जाती थी अब यह सब उनको directly constitution से मिला 1865 से 1877 के बीच reconstruction period में US Congress ने कई laws पास किये जैसे citizenship और voting rights अब African Americans ने actively public offices को join करना शुरू किया Abraham Lincoln के इस action ने दुनिया के और देशों को भी slavery abolish करने के लिए encourage किया इतना ही नहीं उनकी legacy उनके बाद भी America में कायम रही और Lincoln ने America में कई protests और demonstrations को inspire किया हम आपको बता दें कि भले ही Lincoln ने slavery को abolish कर दिया था पर America में racism खत्म नहीं हुआ था और यहीं वज़य है कि Lincoln की मृत्यू के लगभग 100 साल बाद 1960s में America में civil rights movement का उदय हुआ जिसे lead कर रहे थे Martin Luther King Junior Martin Luther King Junior खुद Lincoln के effort से प्रभावित थे और इसी लिए उन्होंने America में racism के खिलाफ अपना famous speech I have a dream Lincoln Memorial के steps में खड़े हो कर दिया वो हमेशा Lincoln के emancipation proclamation की बात करते रहते थे दुनिया में racism आज भी किसी ना किसी form में exist करता है और ऐसे में America सहित पूरी दुनिया में समय समय में protests और demonstrations होते रहते हैं और इन सभी protests में Abraham Lincoln की legacy को याद जरूर किया जाता है Lincoln के द्वारा plan किया गया reconstruction भी दुनिया के लिए एक और मिसाल बना इस plan को उन्होंने southern states को वापस union में जोडने और देश को civil war में हुए economic losses से निकालने के लिए बनाया उनके इस plan से global economy को भी कई चीज़ें सीखने को मिली जैसे low और middle income groups की upward mobility को बढ़ावा देना country में उनको significant stake देना और business establish करना definitely national economy को push कर सकता है black African Americans को उनका हक दिला कर उन्होंने देश को crisis से बाहर निकालने में एहम भूमी का निभाई slavery abolish करके उन्होंने government के रोल को जागर किया जो समाज में पीछे चूट गए लोगों को आगे बढ़ाने के लिए जरूरी है और उनका ये प्रयास दुनिया भर के कई देशों के लिए आज भी inspiration है इसके इलावा November 19th 1863 लिंकन ने Gettysburg Address दिया जिसको दुनिया के सबसे famous और shortest speeches में गिना जाता है इस speech में उन्होंने इस बात पर जोर डाला कि एक nation को बनाई रखने के लिए इस बात को समझना जरूरी है कि all people are created equal इसी address में उन्होंने famous quote दिया Government is of the people, by the people and for the people उनके ये famous ideals भी आज दुनिया की सभी democracies और political leaders के लिए प्रेरणा सुरोत बन चुके है तो दोस्तों ये थी कहानी USA के इतिहास के सबसे प्रसिद्ध प्रेजिडेंट Abraham Lincoln की जिसने दुनिया को equality, liberty और democracy को true sense में preserve करने की सीख दी ये थी कहानी उस Abraham Lincoln की जिसने slavery को खत्म कर दुनिया भर के उन करोडों लोगों को motivate और inspire किया जो सदियों से slavery जैसी व्यवस्थाओं तले उत्पीडन झेलते रहे झालब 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 तले जो से अन की जासका है